जय श्री कृष्ण। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे और अपनी अपनी गार्डनिंग अच्छे से कर रहे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज का जो भी वीडियो लेकर के आई हूँ, इसमें मैं हम बात करेंगे प्लांट्स की कुछ प्रॉब्लम्स के बारे में और उसके सोल्यूशन के बारे में भी बताऊँगी। और गुड़ जो कि आपका होममेड एक बहुत ही बड़ा फर्टिलाइज़र है, जिसे आप बोन मिल में कन्वर्ट करके और पौधों को दे सकते हैं। अगर कोई पौधा ऐसा है कि जो सिर्फ कुछ ही पत्तियाँ उस पर है, बिल्कुल पत्तियाँ आपको दिख नहीं रही हैं, टहनियाँ ही टहनियाँ हैं, पत्तियाँ नहीं आ रही है, कलियाँ नहीं आ रही हैं, तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है। आपके किचन में ही गुड़ एक ऐसा ताकतवर खाद है जो आपके पूरे पौधे को क्या-क्या देगा वो भी मैं बताऊंगी कि इसमें होता क्या-क्या है और किस तरीके के जो प्लांट्स हैं जिनमें आप इनको इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स होममेड फर्टिलाइज़र है, किसी में भी अप्लाई कर सकते हैं, चाहे गुलाब हो, चाहे पेरेनियल प्लांट हो जो साल भर फूल देते हैं, चाहे विंटर प्लांट हो, चाहे समर प्लांट हो, चाहे रेनी सीजन वाले प्लांट हो। आप किसी भी प्लांट में, अगर किसी प्लांट में ग्रोथ नहीं हो रही है, बहुत ही स्लो ग्रोथ हो रही है, तो हम क्या करते हैं कि बोन मिल प्रोवाइड करवा देते हैं। तो फ्रेंड्स बोन मिल प्रोवाइड करवा देते हैं तो वो हमें मार्केट से ख़रीदना पड़ता है। अब आप घर पर बोन मिल गुड़ से कैसे बनाएंगे वो मैं बताऊंगी। वीडियो को पूरा देखिएगा बिना स्किप किए। और आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए फ्रेंड्स। थ्री के करवाइए फटाफट, फाइव के करवाइए, टेन के करवाइए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन ऑल पर प्रेस करना मत भूलिएगा। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, फ्लावर्स एंड किचन गार्डन, वहाँ पर मैं अपने प्लांट सेल करती हूँ। और कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा, माफ़ कीजिएगा मैसेज बॉक्स में मैसेज कीजिएगा, क्योंकि वहीं पर मैं आपको पूरी प्लांट की डिटेल दे पाऊँगी। तो फ्रेंड्स जैसे कि गुलाब है या जेड प्लांट है, बहुत से, मैं आपको एक तरीका बता देती हूँ कि इंडोर प्लांट हो चाहे आउटडोर प्लांट हो, फूल वाले पौधे हो चाहे सब्जी वाले पौधे हो, सब पर आप ये होममेड फर्टिलाइज़र उपयोग कर सकते हैं। बिल्कुल फ्री का फर्टिलाइज़र है, आपको आपके गार्डन में मिल जाएगा। आप अगर मार्केट से एक रुपया बिना खर्च किए अगर कोई फर्टिलाइज़र आप पौधे को ताकत देने के लिए देना चाहते हैं तो बोन मिल खरीदने की ज़रूरत नहीं है। आप ले लीजिए एक गुड़ की छोटी सी डली जो कि 50 ग्राम के लगभग होगी, कम से कम ये शायद इससे भी कम होगी, 20 ग्राम के लगभग या 30 ग्राम के लगभग। और कुछ नहीं करना है आपको, इसको गुड़ की डली को अच्छे से प्रेस करके बिल्कुल बारीक सा चूरा कीजिएगा फ्रेंड्स, ताकि ये गल जल्दी ही गल जाए पानी में। हमें इसे पानी में भिगो करके कोई 24 घंटे के लिए नहीं छोड़ना है, आपको कुछ नहीं करना है। इंस्टेंट फर्टिलाइज़र है, फटाफट से उपयोग में कर सकते हैं इसे। देखिए गुड़ में क्या-क्या होता है, गुड़ में कैल्शियम होता है, आयरन होता है, जिंक होता है, फास्फोरस होता है, इवन यहाँ तक कि पोटाश भी कुछ मात्रा तक होता है। तो ओवरऑल ये माइक्रोन्यूट्रिएंट का भी काम करता है, प्लस बोन मिल का भी काम करता है। इसमें बोन मिल की जो मात्रा होती है ना वो ज़्यादा होती है। तो गुड़ एक बेस्ट डिकम्पोजर भी होता है। आपके जो पौधे में जाके जितने भी जो कीटाणु है उनको मारता भी है। तो गुड़ के बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं। तो आप इसे आ, मैं आपको पूरा साइंटिफिकली तो नहीं समझा पाऊँगी, लेकिन हाँ मैं बता दूँगी कि ये आपके पौधे को बहुत अच्छे से ताकत देगा और बहुत ही अच्छे से उसे ग्रो होने में मदद करेगा। और फ्रेंड्स, हम हमेशा सोचते हैं कि कोई घर में ही हमें एक ऐसा खाद मिल जाए जो कि बोन मिल का काम करे, क्योंकि बोन मिल यानी कि जानवरों की हड्डियों का चूरा होता है, उसकी जगह हम जो है दालों के पानी का उपयोग करते हैं। मैं कितनी बार दाल जो मैं धोती हूँ और चावल जो हम किचन में यूज़ करते हैं धोते हैं उनको, तो उनका पानी मैं स्टोर करके रखती हूँ। तो फ्रेंड्स, वो स्टोर करके वो डालते हैं, लेकिन वो इतना नहीं हो पाता है। लेकिन गुड़ हम अच्छी क्षमता में और मार्केट में ज़्यादा महंगा भी नहीं मिलता है, हमारे किचन में आसानी से अवेलेबल भी हो जाता है। अब आपको यहाँ पर गुड़ सादा नहीं देना है, क्योंकि बहुत से लोगों की ये शिकायत होती है कि गुड़ का पानी पौधों में डालने से चींटियाँ ज़्यादा होगी। तो फ्रेंड्स, आपको सादा गुड़ नहीं डालना है, सादा पानी नहीं डालना है। यहाँ पर आपको उसमें चूना, बेकिंग सोडा या आ, कोई और कंपोनेंट है वो आप इसमें मिक्स कर सकते हैं। जो भी आपके किचन में हल्दी पाउडर है आप वो भी उपयोग में ले सकते हैं। तो कुछ ना कुछ बहुत से लोग काली मिर्च का भी उपयोग करते हैं या नीम खली का भी उपयोग करते हैं। अगर मार्केट से आप कोई चीज़ नहीं खरीदना चाहते हो तो आप हल्दी पाउडर, बेकिंग सोडा का उपयोग कर सकते हैं और आप अच्छे से मिक्स करके, चूना तो बहुत ही चीप रेट में आपको मिल जाएगा पान वाले की दुकान पर, पाँच रुपये, दो रुपये, ऐसे मुझे रेट नहीं पता है क्योंकि मैंने भी मंगवाया है तो कभी मैंने प्राइस नहीं पूछा। देखिए यहाँ पर ये टहनी टहनी है और बहुत से पौधे ऐसे होते हैं जो कि ज़्यादा ठंड और ज़्यादा बारिश में और ज़्यादा गर्मी में अपने सारे लीव्स डाउन कर देते हैं और काफ़ी मेहनत लगती है उनको वापस से रीग्रो होने में। पीले पत्ते आते हैं उनके, रूट्स गलने लगती है। तो पौधों को ताकत देने के लिए मैंने कितनी बार डीएपी के बारे में भी बताया है, लेकिन फ्रेंड्स देखिए ये इतना सा पानी आपको देना है। अब क्वांटिटी में बता देती हूँ, वो कम से कम बीस ग्राम या पचास ग्राम गुड़ होगा। उसमें आपको पूरा मैंने मिक्स किया है, कम से कम दो ढाई या तीन लीटर पानी होगा उस बकेट में। वो बकेट आपको ने देखी होगी कितनी बड़ी है। तो अंदाज़न आप कम ज़्यादा भी ले सकते हैं, सौ ग्राम गुड़ भी ले सकते हैं पाँच लीटर पानी में, और दो ढाई लीटर पानी है, तीन लीटर पानी है तो पचास ग्राम गुड़ से भी काम चल जाएगा। और आपको डालना भी ज़्यादा नहीं है, थोड़ा थोड़ा ही डालना है। ऑलरेडी मेरे प्लांट्स को मैंने वाटरिंग किया हुआ था, इसलिए मैंने इसमें थोड़ा थोड़ा ही पानी दिया है। मिट्टी सूखने पर ही आपको ये पानी देना है। और बारह इंच के गमले में देखिए मैं थोड़ा सा ज़्यादा पानी दे रही हूँ, यानी कि आधा गिलास, और आधे गिलास से भी कम वन फोर्थ ग्लास जो है वो आठ इंच के गमले में देना है। फ्रेंड्स, इससे रिलेटेड अगर और कोई जानकारी आप मुझसे पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। अभी जो हमारा करी लीव्स है उसका भी जो है हाल कुछ ऐसा ही हो रहा है, सर्दियों में बिल्कुल लीव्स डाउन हो गई है। अब न्यू लीव्स को हमें जल्दी जल्दी लाना है तो हमें बूस्टर फर्टिलाइज़र अपने प्लांट को देना होगा। तो मार्केट का मार्केट का फर्टिलाइज़र बनाने से अच्छा है हम इस तरीके के होममेड फर्टिलाइज़र का उपयोग करें। और इसी तरीके के और आगे भी होममेड फर्टिलाइज़र अगर आप देखना चाहते हैं कि किस तरीके के होते हैं, कैसे अप्लाई करते हैं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फ्रेंड्स, आपके लिए मेरे जो चैनल के वीडियोज़ है वो आपकी गार्डनिंग के लिए बहुत ही हेल्पफुल होते हैं।
तो फ्रेंड्स I hope आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। बेल आइकन ऑल पर प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक डायरेक्टली पहुंच पाएगी और आप मेरे वीडियो सबसे पहले देख पाएंगे। अगर आप मुझसे प्लांट्स खरीदना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कीजिए, वहाँ मैसेज बॉक्स में मैसेज कीजिएगा कौन सा प्लांट खरीदना चाहते हैं, मैं आपको फुल डिटेल में उस प्लांट का फ़ोटो वगैरह सब कुछ भेज दूँगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय श्री कृष्ण।